Hi guys welcome to my channel once again. So friends आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं रेडमी कंपनी की के सीरीज का Redmi K60 Pro smartphone को, जो कि दोस्तों अब दो दिन पहले ही चाइनीज मार्केट में लॉन्च किया गया है। दोस्तों ये स्मार्टफोन कंपनी का एक पावरफुल फ्लैगशिप स्मार्टफोन है, जो कि इंडियन मार्केट में भी जल्द लॉन्च होने वाला है। तो दोस्तों यह वीडियो हमने अपने चाइना के एक फ्रेंड से मंगवाया है, जो कि हमें कई अपकमिंग स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग वीडियो प्रोवाइड कराते रहेंगे। तो दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये है Redmi K60 Pro smartphone का बॉक्स, जिसके ऊपर Redmi K60 की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और यह ब्लैक कलर का बॉक्स है। चलिए दोस्तों बॉक्स को कर लेते हैं ओपन। बॉक्स को ओपन करते ही सबसे पहले हमें देखने को मिलता है एक प्लास्टिक केस, इसको रख देते हैं साइड में। फिर हमें देखने को मिलता है हमारा ब्लैक कलर का Redmi K60 Pro smartphone. Smartphone का लुक और इसका डिजाइन दोस्तों अब की बार कंपनी ने काफी बढ़िया तैयार किया है। तो दोस्तों स्मार्टफोन के बैक पैनल के ऊपर आपको ट्रिपल कैमरा सेंसर मिलते हैं और इसके अंदर आपको दोस्तों सेंटर पंच होल कटआउट वाली फ्लैट डिस्प्ले भी देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों फोन में आगे आपको देखने को मिल जाता है 120 वाट का फास्ट चार्जर। चलिए दोस्तों इसको भी रख देते हैं साइड में, फोन के ऊपर आते हैं। दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने काफी बढ़िया फीचर्स प्रोवाइड कराए हैं। दोस्तों अगर इसकी डिस्प्ले के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने छह पॉइंट सड़सठ इंच की full H D two K AMOLED display provide कराई है, जो कि एक सौ बीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के सपोर्ट के साथ आती है। इस स्मार्टफोन के अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर का भी फीचर देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों डिस्प्ले के मामले में स्मार्टफोन काफी बढ़िया है। अब की बार स्मार्टफोन के अंदर आपको टू के एमोलेड पैनल देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको Xiaomi 12 Ultra smartphone की जैसी ही डिस्प्ले देखने को मिलती है। हालांकि दोस्तों इसके अंदर आपको कर्व डिस्प्ले नहीं मिलती। चलिए दोस्तों बात करते हैं स्मार्टफोन के बैक पैनल के बारे में। दोस्तों स्मार्टफोन के बैक पैनल के ऊपर आपको ट्रिपल कैमरा सेंसर मिल जाते हैं, जिसमें दोस्तों स्मार्टफोन के बैक पैनल के ऊपर आपको 50 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का रियर कैमरा और 16 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने कैमरा सेंसर काफी बढ़िया प्रोवाइड कराए हैं। इसके अंदर आपको इसका मेन कैमरा सोनी के I M X eight hundred का देखने को मिलता है, जो कि 50 मेगापिक्सल कैमरा सेंसर है, जिसकी pictures quality Sony I M X seven six six से काफी बढ़िया होने वाली है। चलिए दोस्तों स्मार्टफोन के हम कुछ आपको कैमरा सैंपल भी दिखा देते हैं, जो कि आप देख सकते हैं। इस स्मार्टफोन के हमने कुछ सिंपल से कैमरा सैंपल लिए हैं। बाकी दोस्तों स्मार्टफोन का डिटेल कैमरा रिव्यू हम किसी नेक्स्ट वीडियो में जरूर लेकर आएंगे। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में। तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको अब की बार कंपनी ने ओक्टा कोर प्रोसेसर के साथ एट प्लस जी एन टू का चिपसेट प्रोवाइड कराया है, जो कि स्नैपड्रैगन का एक बढ़िया और अच्छा लेटेस्ट पावरफुल चिपसेट है। यह आपको बढ़िया गेमिंग परफॉर्मेंस भी देने वाला है, क्योंकि यह चिपसेट 4 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करता है और इसके अंदर आपको एंड्रॉइड 13 का ऑपरेटिंग सिस्टम मिल जाता है और यह स्मार्टफोन MIUI 14 के ऊपर चलता है, जिसके अंदर आपको कई बढ़िया बढ़िया और अच्छे अच्छे एडवांस फीचर्स का एक्सपीरियंस भी मिलने वाला है। और दोस्तों अगर स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने अब की बार 120 वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली पाँच हजार एम एच की पावरफुल बैटरी प्रोवाइड कराई है, जिसके साथ आपको 30 वाट का वायरलेस फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको बैटरी भी अब की बार पावरफुल देखने को मिलती है और इसके अंदर आपको दोस्तों फास्ट चार्जर भी बढ़िया मिल जाता है। और इसके साथ ही दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको अभी की बार 30 वाट का वायरलेस फास्ट चार्जर मिलता है, जिससे दोस्तों आप इस स्मार्टफोन के अंदर वायरलेस चार्जिंग का भी यूज कर पाएंगे। वेरिएंट के बारे में बात करें तो दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको मार्केट में आठ जी बी और बारह जी बी रैम के वेरिएंट में देखने को मिल जाता है, जिसके साथ आपको एक सौ अट्ठाईस जी बी, दो सौ छप्पन जी बी और पाँच सौ बारह जी बी इंटरनल स्टोरेज वाले वेरिएंट मिलते हैं। तो दोस्तों मार्केट में स्मार्टफोन को कंपनी ने धमाकेदार एंट्री के साथ उतारा है और इंडियन मार्केट में भी स्मार्टफोन आपको जल्द देखने को मिल जाएगा। बाकी दोस्तों इस स्मार्टफोन का फुल रिव्यू वीडियो भी हम जल्द ही लेकर आने वाले हैं, इसके लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। हमारे चैनल के साथ जुड़ने के लिए आप हमारे नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।